नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज कुछ Monopoly Stocks के बारे में बात करेंगे, जहां पे मुझे लगता है अगर आपका निवेश है तो बने रहना चाहिए, नहीं है तो आप अपनी पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं डिप्स पे। इनमें से कुछ स्टॉक्स हाइज पे हैं, कुछ लोस पे चल रहे हैं, कुछ बीच में चल रहे हैं, बट ओवरऑल देखा जाए तो अगर आप पोर्टफोलियो को मैनेज करना चाहते हैं तो लगभग आपकी पोर्टफोलियो में 2 से 3 स्टॉक तो भाई Monopoly Stocks होने चाहिए। मुझे ऐसा लगता है। आप ग्रोथ स्टॉक्स रखते हो, डिविडेंड रखते हो, ब्लू चिप रखते हो, स्मॉल कैप में से रिस्की उठाते हो, कुछ भी रखते हो, लेकिन एक आध दो, एक दो स्टॉक्स आपकी लिस्ट में, पोर्टफोलियो लिस्ट में होने चाहिए मोनोपोली। तो चलिए कुछ Monopoly Stocks मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा सबसे पहले, एंड उसके बाद मैं अपने जो मुझे सबसे बेस्ट लगते हैं वो Monopoly Stocks आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस तरीके की वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं, बट जैसा कि आप सभी को पता है नए नए लोग जुड़ते हैं तो सब तक पहुंचनी चाहिए, इसीलिए कभी कभार रिपीटेड हो जाती है, लेकिन वही वीडियो नहीं है, वीडियो थोड़ी चेंज होती है। दोस्तों Monopoly Stocks जो होते हैं वो तीन कैटेगरी में डिवाइडेड होते हैं, आप कह सकते हैं। पहला कैटेगरी होती है कि प्योर Monopoly Stocks होते हैं, यानी कि कोई स्टॉक उस तरीके का या कोई भी कंपनी उस तरीके की बाजार में है ही नहीं वो काम करने के लिए, ठीक है। एक ये होता है प्योर मोनोपोली, जो मतलब इतने एंट्री बैरियर्स हैं कि कोई आना चाहे तो आ भी नहीं सकता। इसको एग्जांपल से समझते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल हो सकता है आईआरसीटीसी। अगर आपको रेल की टिकट बुक करानी है तो आपको केवल आईआरसीटीसी ही वो टिकट बुक करके दे सकता है इस भारत में, और कुछ नहीं दे सकता, ठीक है। ये होता है प्योर मोनोपोली। सेकंड होते हैं जो दो होते हैं, उसे कहते हैं डियोपॉली, ठीक है। डियोपॉली यानी कि दो कंपनियां एक सी होती हैं सेम कारोबार की ऑलमोस्ट, उसे डियोपॉली कहते हैं, कि और तीसरा बंदा नहीं है, इसे डियोपॉली कहते हैं। इसका एग्जाम्पल होगा बीएसई, एनएसई। लेकिन मार्केट में केवल बीएसई लिस्ट है तो मैं इसे ऐसा मोनोपोली कंसीडर कर रहा हूं अभी, ठीक है। हाँ, हालांकि एनएसई की तरफ से कुछ ऐसी बात आई है कि नेक्स्ट ईयर मार्च तक कहीं ना कहीं आईपीओ आ सकता है, वो जब आएगा तब की तब देखी जाएगी, तब भी ये डियोपॉली के माने जाएंगे, लेकिन अभी तो मैं इसे प्योर प्योर मोनोपोली मानना चाहूंगा। थर्ड होते हैं जो ना ही मोनोपोली होते हैं ना ही डियोपॉली होते हैं, बट फिर भी हम उसे ऐसा कंसीडर जो करते हैं वो ऐसा मोनोपोली कंसीडर करते हैं। बट क्यों? क्योंकि उनका मार्केट में मार्केट शेयर्स और कंपनियों के हिसाब से उस फील्ड में सबसे ज्यादा होता है। इसका एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। फॉर एग्जाम्पल, कोई कंपनी है, मान लीजिए एक मार्केट है पूरी भारत की और पेन बेचती है, और एक कंपनी है पेन ए, बाकी सब अलग-अलग हैं, लेकिन मान लो दिन में 10 पेन बिक रहे हैं और उसमें से 9 पेन पेन ए बेच रही है, that means आप कह सकते हैं 90% का मार्केट शेयर पेन ए का है। तो इसे भी हम एज अ मोनोपोली कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। होप आप लोग समझ गए होंगे, यानी कि जिसका मार्केट शेयर सबसे ज्यादा हो। देखिए बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, अगर आप गूगल करोगे तो, कि 70% का मार्केट शेयर है तो उसे मोनोपोली करार कर दिया फॉर एग्जाम्पल।
पेज इंडस्ट्रीज 50% का मार्केट शेयर है अंडरगारमेंट्स में, तो उसे मोनोपोली कह दिया। बट मेरे हिसाब से इतने पे नहीं, लगभग 80% से ज़्यादा का मार्केट शेयर होना चाहिए, तभी मैं उसे मोनोपोली कंसीडर करूंगा। तो चलिए इसी बेस पे मैं आप सभी के साथ कुछ स्टॉक शेयर करता हूं मोनोपोली की। हालांकि मैंने लिस्ट बना रखी है, जब भी इनमें से करेक्शन होती है तो मैं खुद भी बाय करना पसंद करता हूं। मैं आपको एज अ डिस्क्लेमर बता दूं एंड अपने फेवरेट भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहला, मैंने टोटल यहाँ पे 7 स्टॉक्स की लिस्ट बना रखी है, 7 स्टॉक्स हैं यहाँ पे मोनोपोली में मेरे पास। पहले स्टॉक की बात करूं तो जो मैंने एग्जांपल में दिया था आईआरसीटीसी, प्योर मोनोपोली है, कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है। स्टॉक वैल्यूएशन वाइज बहुत महंगा है, ठीक है। ये डिस्क्लेमर था कि अगर आप एक वैल्यू बायर हैं तो इस स्टॉक से दूर रहें, क्योंकि ये अराउंड 30 टाइम्स की प्राइस टू बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है। Second IEX Indian Energy Exchange, 85% से ज़्यादा मार्जिन क्लॉक करने वाला स्टॉक है। एनर्जी सेगमेंट में लगभग 95% का मार्केट शेयर है एनर्जी एक्सचेंज में मीन्स, एंड ये भी आपके लिए एक मोनोपोली के रूप में काम करता है एंड बहुत अच्छा स्टॉक है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं, एवरेज कर सकते हैं। Third CDSL Central Depository Services Limited, इस स्टॉक की बात करें तो जितने ज़्यादा डीमेट अकाउंट्स खुलेंगे, जितना ज़्यादा डीमेट होंगे शेयर्स, इन्हें फायदा होगा। एंड आप सभी को पता है अभी एकलौता लिस्ट है, वैसे डियोपोली है सीडीएसएल और एनएसडीएल, बट अभी वो नहीं है, तो कहीं ना कहीं तो ये एक इकलौता आपके लिए मोनोपोली हो गया इस टाइम। फोर्थ बीएसई, एनएससी अभी नहीं है, आएगा तब भी ये ड्यूपोली होंगे, दोनों अच्छे काम करेंगे। बीएसई अकेला बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, आप सभी को पता है अभी अकेला लिस्टेड है, एक्सचेंज जो है स्टॉक्स का एक्सचेंज अकेला लिस्टेड है, तो ये आपके लिए एक मोनोपोली है। Fifth CAMS, Computer Age Management Services. दोस्तों ये क्या करता है, ये म्यूचुअल फंड का, इसको समझने की जरूरत है। म्यूचुअल फंड तो बहुत तरीके के हैं, जैसे आदित्य बिरला है, कोटक है, एसबीआई है, एक्सिस है, हर कोई म्यूचुअल फंड बना बैठा है भाई, ठीक है। तो ये सारी कंपनियां अलग अलग हैं म्यूचुअल फंड में, लेकिन सबकी जो कहीं ना कहीं लेन देन है वो कैम्स के द्वारा होती है, इसलिए ये एक मोनोपोली हो जाता है म्यूचुअल फंड का। तो डेफिनेटली अगर आप म्यूचुअल फंड से रिलेटेड कोई ऐसा स्टॉक ढूंढ रहे हैं कि जब तक म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ग्रो हो तब तक स्टॉक ग्रो, तो वो कैम्स ले सकता है, ठीक है। सिक्स्थ पिडिलाइट, ये वही वाली है जैसे आई एक्स है मार्केट शेयर। अब देखिए फेविकॉल इनका इतना मजबूत है भाई, जैसे उसका मजबूत जोड़ वैसे ही इनका स्टॉक। ये स्टॉक जब भी डिप पे मिले डेफिनेटली खरीदना चाहिए, हालांकि वैल्यूएशन इसके भी बहुत महंगे हैं। तो पिडिलाइट सिक्स्थ है। सेवंथ एमसीएक्स यानी मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज, इस स्टॉक की क्या कार, कारोबार है, कमोडिटी का एक्सचेंज, जैसे बीएसई स्टॉक का एक्सचेंज है, ऐसी कमोडिटी का एक्सचेंज एमसीएक्स है। हालांकि बहुत ही सस्ते दाम पे मिल रहा है एंड परफॉर्म भी नहीं कर रहा है ये स्टॉक काफी समय से, बट मुझे लगता है ये स्टॉक भी 2000 का कैंडिडेट है जो अभी सोलह सौ, बारह सौ रुपये पे मिल रहा है। आप सभी को याद हो तो मैंने 600 रुपये पे बीएसई को भी कहा था कि ये स्टॉक लगभग 1000 का हो सकता है, वो 3000 तक गया था। मैं प्री स्प्लिट और बोनस की बात कर रहा हूँ, तो बहुत भागा था। तो ये भी स्टॉक कैंडिडेट है 2000 का, यहाँ भी आप डेफिनेटली खरीदारी कर सकते हैं लंबे समय के लिए। अब मैं अपने फेवरेट्स की बात करता हूँ दोस्तों। डिप पे मिले तो पिडिलाइट अच्छा लगता है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे तो सीडीएसएल ले सकते हैं, करेक्शन भी अच्छा हो रखा है, 12-13 के पीबी पे ट्रेड करता है, यानी प्राइस टू बुक वैल्यू पे। आईआरसीटीसी भी मुझे काफ़ी पसंद है, वैल्यूएशंस महंगे हैं एंड मुझे लगता है महंगे ही रहेंगे। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.